नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel S K Agritech के अंदर। दोस्तों, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि जिन किसान भाइयों ने गेहूं की पछेती बुआई की है वो अपनी गेहूं की पैदावार बढ़ाने के लिए अपनी गेहूं की फसल में कौन से प्रबंधन करें, कौन से कार्य करें। तो आज की इस video में मैं आपको इन्हीं चीज़ों के ऊपर बताने वाला हूँ। तो आप सभी से निवेदन है कि video को एंड तक ज़रूर देखना और इस video को लाइक भी करना। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल अक्षरों में सब्सक्राइब का बटन है, क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आगे भी आपको खेतीबाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी ही video समय समय पर देखने को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें अगर जिन किसान भाइयों ने गेहूं की पछेती बुआई की है और उनके गेहूं की जो बालियां हैं अगर वो निकलने वाली हैं या निकल चुकी हैं और अब उनके अंदर जो है दाना भराव का समय हो चुका है, उनके अंदर जो है अभी जो है पूरी तरीके से दाना भरा नहीं है और भराव का समय चल रहा है, तो ऐसे में उनको यहाँ पर एक ही सावधानी रखनी है कि अपने जो गेहूं की जो फसल है, क्योंकि अभी क्या हो रहा है कि फरवरी का महीना ख़त्म होने वाला है, कुछ दिनों बाद ख़त्म हो जाएगा और फिर मार्च का महीना लग जाएगा। तो मार्च के महीने में क्या होता है कि वातावरण थोड़ा गर्म होने लग जाता है, ठंड कम पड़ जाती है, हवाएं चलने लग जाती है। तो ऐसे में क्या होता है कि अगर आपने अपनी गेहूँ की फसल को समय से पानी नहीं लगाया तो वो उनका जो दाना है वो विकास भी नहीं कर पाएगा, अच्छी तरीके से दाना भी नहीं भर पाएगा और आपकी जो गेहूं की फसल है वो जल्दी सूख जाती है। तो सबसे मेजर पॉइंट यही निकल कर आता है सामने कि अगर आपने अपने गेहूं की अगर पचेती बुआई कर रखी है तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखना है कि आपको हर दस या पंद्रह दिन के अंदर अपनी गेहूं की फसल को पानी लगा देना है। थोड़ा हवा का प्रभाव देखकर आप पानी लगाएं, अगर ज़्यादा तेज़ हवा चल रही है तो आप पानी ना लगाएं, क्योंकि ज़्यादा हवा की वजह से गेहूँ जो है वो नीचे गिर जाते हैं, खड़े नहीं रह पाते हैं। तो आप थोड़ा हवा का हिसाब लगाकर पानी लगाएं, लेकिन पानी ज़रूर लगाएं, बराबर नमी बनाए रखें। उसके अलावा अगर गेहूं की जो ये बड़ी वाली पत्तियां हैं आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये जो पत्तियां हैं अगर किसी भी वजह से अगर आपके ख़राब हो रही हैं या इनके अंदर जो हल्के नारंगी रंग के अगर जो है धब्बे लग रहे हैं ऊपर की पत्तियों में, तो जब संतरे के कलर के जब धब्बे लगते हैं तो वो जिंक की कमी होती है। तो आप जो है अगर इस तरीके की अगर नारंगी कलर के धब्बे इन पत्तियों के लग रहे हैं तो आप जो है अपनी फसल में जिंक का स्प्रे कर दें। और अगर किसी भी वजह से अगर इन पत्तियों पर इल्लियाँ वगैरह लग रही हैं तो आप इल्ली का स्प्रे कर दें। और अगर एक चीज़ और होती है कि अगर ये जो पत्तियाँ हैं इनकी जो किनारे हैं वो सूख कर जलने लग जाती है तो वो पोटाश की कमी होती है। ऐसे पहचाना जाता है इन जो पोषक तत्व हैं इनकी कमी को। तो अगर आपकी जो फसल है पूरी तरीके से ऐसे हरी बनी हुई है, अच्छी तरीके से बालियाँ जो है विकास कर रही है, ग्रो कर रही हैं, किसी भी प्रकार का कोई रोग नहीं है, जो जितने भी पत्ते हैं वो सभी सुरक्षित हैं, तो यहाँ पर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी स्प्रे करने की या किसी भी अन्य प्रकार की दवाई डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ और सिर्फ अपनी गेहूं की फसल को बराबर पानी लगाते रहे। अगर आप उसमें बराबर पानी लगाते रहोगे और उसमें अगर किसी भी प्रकार के कोई रोग नहीं है, समस्या नहीं है, तो वैसे ही जो है गेहूं की बालियां अच्छी तरीके से विकास कर लेगी, उनमें अच्छा दाना भर जाएगा, तो आपकी पैदावार जो है वैसे ही बढ़ जाएगी। लेकिन जो समस्या अगर मैंने आपको यहाँ पत्तों पर बताई, अगर वैसी समस्या अगर आपके सामने आ रही है तो आप जो है स्प्रे कर सकते हैं, अन्यथा आपको स्प्रे करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
तो दोस्तों यहाँ पर मेरा video बनाने का सिर्फ यही मकसद था कि जो पछेती बुआई करते हैं किसान भाई, उनके सामने ये समस्या जल्दी आ जाती है कि उनकी जो फसल है वो अच्छी तरीके से पक भी नहीं पाती है और सूखने लग जाती है। तो उसको इस समस्या से बचाने के लिए आपको जो है उसमें बराबर पानी लगाना पड़ता है, तो उसका जो पौधा है वो हरा बना रहता है और जल्दी सूखता नहीं है ज़्यादा धूप की वजह से। तो दोस्तों ये छोटी सी जानकारी कैसी लगी आपको, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो video को लाइक कर दे, चैनल को Subscribe करें। मिलते हैं अगली नई video में, तब तक के लिए धन्यवाद।